अब यहाँ पे क्वेश्चन देखिए express five decimal six seven bar in the form P upon Q. तो इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग कि सबसे पहले इसको मानेंगे कि let x equal to five decimal six seven seven है ना, कम से कम दो बार आप इसको रिपीट जरूर करवाइएगा। इसके बाद इसको देंगे इक्वेशन वन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सिंगल डिजिट का जो डिजिट है ना वो बार बार रिपीट हो रहा है, तो इक्वेशन वन को हम लोग वन के बाद सिंगल जीरो माने टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर यहाँ पे डबल डिजिट का जो ब्लॉक है बार बार रिपीट होता तो हंड्रेड से करते और ट्रिपल डिजिट रहता तो हम लोग वन थाउजेंड से करते। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे इक्वेशन वन इंटू टेन, ठीक। तो ये हो जाएगा लेफ्ट हैंड में टेन एक्स इक्वल टू, इधर ये जो डिसिमल है एक डिजिट राइट हैंड में खसक जाएगा, तो हो जाएगा five fifty six decimal seven seven seven, है ना। यहाँ पे तीन बार आप ज़रूर डिसिमल को लाइए, मैं क्यों बता रहा हूँ। फिर ये हो जाएगा इक्वेशन टू। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इक्वेशन टू से सब्ट्रैक्ट करेंगे इक्वेशन वन को। तो इधर लिख दे रहा हूँ equation two minus equation one, ठीक है, समझ में आ रहा है आप लोगों को। तो इधर लेफ्ट हैंड में हो जाएगा टेन एक्स माइनस एक्स और राइट हैंड में देखिए fifty six decimal seven plus कर दीजिए zero decimal zero seven seven dot dot dot, फिर इसको माइनस करेंगे हम लोग फाइव डेसिमल सिक्स से, फिर माइनस हो जाएगा zero decimal zero seven seven dot dot dot, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कैंसिल आउट हो गया। अब इधर हो जाएगा ten x minus x nine x, और यहाँ पे सेवन में सिक्स गया तो वन, सिक्स में फाइव गया तो वन, और यहाँ पे फिफ्टी वन डेसिमल वन हो गया। अब इधर एक्स इक्वल टू होगा fifty one decimal one divided by nine. यहाँ डेसिमल हटाने के लिए न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में टेन बाई टेन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा five hundred eleven divided by ninety, है ना।